ये एक ऐसा स्टॉक है जो यूनी डायरेक्शनल मूव देता है इंट्राडे में। तो जब भी आपको ये स्टॉक मिले तो आप इसमें कोशिश करिए ट्रेड लेने के लिए, क्योंकि ये बड़े मूव्स देता है। हाई एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर आपको आने वाले समय में एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। इन सभी स्टॉक ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में काफ़ी अच्छा breakout दिया है और breakout के डायरेक्शन में अगर ये मूवमेंट को कंटिन्यू करेंगे तो आपको आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास IDFC limited का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। याद रखिएगा यहाँ पर हम लोग सिर्फ और सिर्फ प्राइस एक्शन के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। That means कि अगर आप कोई भी इंडिकेटर या ऑसिलेटर का इस्तेमाल करके अगर आप एक अच्छा पैसा कमा रहे हैं तब आप उसको यूज कर सकते हैं, उसमें कोई भी गलत बात नहीं है। अब बात करते हैं इस स्टॉक की। तो यहाँ पर मैं एक सिंपल हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करने जा रहा हूँ और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of cup and handle pattern बना रखा था एंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसका एक breakout देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का breakout. याद रखिएगा आप ट्रेडिंग कर रहे हो या इन्वेस्टिंग कर रहे हो, आपके लॉजिक हमेशा क्लियर होने चाहिए जब भी आप किसी भी स्टॉक में ट्रेड लें या इन्वेस्ट करें। एक चीज़ आप यहाँ पर और नोटिस कर सकते हैं और वो है लास्ट डे का वॉल्यूम, जो कि नॉर्मल डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। Again I am talking about probability not guarantee, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 130 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो देखिए स्टॉप लॉस हम लोग एक ऐसी जगह पर रखते हैं जहां से प्राइस बार-बार एक रिवर्सल दिखाता है, जिसे हम लोग प्रीवियस स्विंग लो भी कहते हैं, जो कि आ रहा है 120 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 136 का एंड उसके बाद I think ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। एक बार हम लोग चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करके देख लेते हैं कि कंपनी कब लिस्ट हुई है और इसका ऑल टाइम हाई क्या था। तो जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन 2005 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई है वो है अराउंड 136 के आसपास। तो हमारा फर्स्ट टारगेट इसका ऑल टाइम हाई होगा एंड उसके बाद ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करके और भी ऊपर जा सकता है। तो वैसे केसेस में आप ट्रेल कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगले स्टॉक की और ये है IOC.
that is Indian Oil Corporation. IOC जो है वो ऑयल एंड गैस में आता है, मतलब एक पूरा थीम है और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमें पूरा ऑयल एंड गैस में एक काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिला है। तो इस स्टॉक पर नज़र बना के रखिएगा, हो सकता है कि इसमें जितने भी स्टॉक है उसमें हमें एक बड़े मूव देखने को मिले। तो इसमें आता है आपका रिलायंस, ONGC, BPCL and IOC। अब यहाँ पर सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर इस स्टॉक ने एक kind of pole and flag pattern बना रखा था, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। एंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमें इसका एक breakout देखने को मिला है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है पोल एंड फ्लैग पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप ये भी नोटिस करेंगे कि जो लास्ट डे का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 125 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है one hundred seventeen rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 130 का, सेकंड टारगेट है 137 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 143 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है OFSS। ये एक ऐसा स्टॉक है जो यूनिडायरेक्शनल मूव देता है इंट्राडे में। तो जब भी आपको ये स्टॉक मिले तो आप इसमें कोशिश करिए ट्रेड लेने के लिए, क्योंकि ये बड़े मूव्स देता है। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं कि आज हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of inverted head and shoulder pattern बना रखा था एंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसका एक breakout देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है inverted head and shoulder pattern का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट डे का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल डे के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। एक बात मैं आपको बता दूं कि जो इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर जो पैटर्न होता है ये बुलिश इन नेचर होता है। That means कि breakout के डायरेक्शन में आपको बड़े मूव्स देखने को मिल सकते हैं। Again it is probability. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 4375 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है 4100 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 4525 का, सेकेंड टारगेट है 4700 का एंड थर्ड टारगेट है 4900 का। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की और ये है टाटा कम्युनिकेशन का और ये रहा इसका चार्ट। सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। एक सिंपल सा पैटर्न, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से छोटे से जोन में, आप कह सकते हैं छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था, जिसे हम लोग कंसोलिडेशन जोन या बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसका एक breakout देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है आइदर बॉक्स पैटर्न या कंसोलिडेशन जोन का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट डे का जो वॉल्यूम था वो नॉर्मल डे के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा था। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की।
अगर ये स्टॉक 1825 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है one six nine zero rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 1855 का, सेकेंड टारगेट है हमारे पास 1955 का एंड उसके बाद स्टॉक जो है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ निकल जाएगा। अब बात करते हैं आज के लास्ट स्टॉक की और ये है TATASTEEL का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया, आप ट्रेडिंग कर रहे हो या इन्वेस्टिंग कर रहे हो, आपके लॉजिक हमेशा क्लियर होने चाहिए जब भी आप किसी स्टॉक को सेलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पर एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of cup and handle pattern बना रखा था एंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसका एक breakout देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप ये भी नोटिस कर सकते हैं कि लास्ट डे का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल डेज के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। अगर ये स्टॉक 137 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है one twenty eight rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 140 का, सेकेंड टारगेट है हमारे पास 145 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 153 का। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.